Hello and welcome to the Global Affairs Today. दोस्तों, आपने बिल्कुल सही थंबनेल को देखा है। हमारा ISRO, the Indian Space Research Organisation ने Chandrayaan-3 को ऑलमोस्ट रेडी कर लिया है, बस कुछ दिन बाकी है। Chandrayaan-3 12 जुलाई 2023 को launch होने वाला है। अगर इन केस कुछ टेक्निकल इश्यूज होते हैं तो डेट्स प्लस माइनस हो सकते हैं, लेकिन लेकिन Chandrayaan-3 के बारे में बोलने से पहले ना हमको कुछ बेसिक बातें मालूम होनी चाहिए। हमारे देश की इज्जत का मामला है Chandrayaan-3, तो आप मेरे वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना। साल 1969 में पहली बार नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने इंसानियत का इतिहास बदल कर रख दिया जब इन्होंने अपना पहला कदम चांद पे रखा था, द मिशन अपोलो 11 के अंदर। ये वो टाइम था दोस्तों जब इंसान को मालूम हुआ कि हाँ, धरती के बाहर भी एक दुनिया है जो धरती से बिल्कुल अलग है, बिल्कुल बड़ी है, मैसिव है। इसके बाद ना कई सारे मिशन स्टार्ट हुए। बेस्ट एग्जाम्पल है वॉयजर 1 एंड वॉयजर 2। आज भी ये एयरक्राफ्ट कुछ सालों में मिल्की वे गैलेक्सी को क्रॉस करने वाले हैं। और खास बात यह है कि ये आज भी डीप स्पेस नेटवर्क के साथ धरती से कनेक्टेड है, जो कि 100 बिलियन किलोमीटर दूर है हमारे धरती से। कितना अजीब दिखता है ना यार। हमारा अर्थ का ओशन को हमने प्रॉपरली एक्सप्लोर तो करा नहीं, लेकिन आज इंसानों ने एक ऐसी चीज बना ली जो मिल्की वे गैलेक्सी को क्रॉस करने वाली है। ये गॉड का क्रिएचर है। ये कितना अजीब है यार, गॉड का क्रिएचर। अब बात करते हैं हमारे Chandrayaan-3 की। देखो, पहली बार ना चंद्रयान के टोटल 3 वर्जन से, Chandrayaan 1, Chandrayaan-2, Chandrayaan-3। ओके, चंद्रयान 1 ये इंडिया का पहला लूनर प्रोब था। ISRO के द्वारा इसे 2008 अक्टूबर के महीने में launch किया गया था, जिसके चलते हमारे ISRO ने इंडिया को फोर्थ नेशन बना दिया था एक लूनर व्हीकल को चांद के ऑर्बिट पे लाने। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो सिर्फ यूएसए, रशिया, चाइना ही कुछ देश थे जिन्होंने चांद पर अपने जो जड़ें हैं मजबूत कर बैठे थे, लेकिन इंडिया ने इसकी इंपॉर्टेंस को समझा, हमारे बड़ों ने इसकी इंपॉर्टेंस को समझा और इसके बाद चंद्रयान मिशन को launch किया गया इंडिया को भी स्पेस की रेस में लाने के लिए। और आज इंडिया स्पेस की रेस में बहुत आगे है। चंद्रयान इतना खास क्यों है दोस्तों? मतलब सभी तो कर रहे हैं, मगर यह इतना खास क्यों? देखो ध्यान से सुनना, क्योंकि चंद्रयान 1 का जो मिशन है ना, जब हमने launch किया था ना, launch करने के बाद हमको मालूम हुआ कि चांद पर पानी है, चांद के सरफेस पर पानी है, वाटर है। लेकिन तब यूएसए समेत वेरियस Space Agency ने हम पर भरोसा नहीं किया था और हम इंडियंस को कहा कि ये इंडिया वाले कुछ भी बोलते रहते यार, चांद पर पानी है, क्या बेवकूफ़ी बात कर रहे हैं ये लोग। लेकिन रिसर्च किया तो उनको भी मालूम हुआ कि चांद के सरफेस पर वाकई में पानी है। अब इंसान के लिए पानी की अहमियत बहुत होती है, पानी है तो इंसान जिंदा रहता है। 2009 में चंद्रयान का मिशन एंड हुआ था, जिसके बाद इंडिया ने Chandrayaan-2 को 2019 में launch किया था। लेकिन मून पे लैंडिंग, और नासा भी बहुत हद तक जो है एक्साइटेड था हमारे इस मिशन को लेकर, लेकिन मून पे लैंडिंग के समय प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं करने के कारण Chandrayaan-2 मिशन का लैंडर रोवर मून के सरफेस पर टकरा कर डिस्ट्रॉय हो गया था। उसके बाद इंडियंस बहुत ही इमोशनल हो गए थे और स्पेशली Dr K. Sivan बहुत रोए थे। ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि मोदी जी डॉक्टर सिवन को कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस दिला रहे हैं। अब 2023 में बहुत लॉन्ग टाइम के बाद, बहुत लॉन्ग वेटिंग के बाद आज हमको Chandrayaan-3 मिशन की शुरुआत इंडिया और जापान ने मिलकर साल 2021 में की थी और इस मिशन को लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन का नाम दिया गया था। असल में Chandrayaan-3 मिशन में चांद की ऐसी साइट को एक्सप्लोर करने वाला है जहां दुनिया वहां आज तक नहीं गई, नहीं पहुंची और ना दुनिया को इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज है। अगर इंडिया इस मिशन को सक्सेस कर देता है ना यार, तो इंडिया का लेवल स्पेस रेसिंग में अच्छे पोजीशन पे आ जाएगा और इसे हम फ्यूचर में गगनयान के बाद एक मैन Moon Mission को भी स्टार्ट कर सकते हैं। इंडिया दुनिया के सामने अपनी मेड इन इंडिया टेक्नोलॉजी को रख सकता है और इंडिया की एक अपनी ही अलग ही लेवल की रेस्पेक्ट होगी स्पेस को लेकर। दुनिया को नहीं मालूम कि मून के साउथ पोल रीजन में क्या है, कैसा है और किस तरह का दृश्य है। As per the current details, moon के साउथ पोल में ना बहुत ही बड़े क्रिएटर्स है, गड्ढे हैं जहां अरबों सालों से सनलाइट की रोशनी नहीं पड़ी है, नहीं, नहीं गई है वहां पर, और जिसके चलते यहाँ का जो टेम्परेचर है minus two sixty seven degree Fahrenheit तक पहुंच गया है। ये बहुत ही कोल्डेस्ट टेम्परेचर है दोस्तों, और एक्सपर्ट के हिसाब से इस एरिया में हाइड्रोजन मैसिव लार्ज स्केल पर मौजूद है और ये एरिया में पानी भी मौजूद है। हो सकता है कि जिसके चलते चांद के साउथ पोल रीजन में हमें 100 मिलियन टन का क्रिस्टलाइज्ड वाटर रिसोर्स मिल सकता है, हो सकता है वो भी मैसिव स्केल पर। और साथ ही साथ ना इस रीजन में ammonia, methane, sodium, mercury, silver जैसे रिसोर्सेस पाए गए हैं, जिसके चलते हम Chandrayaan-3 को चांद के साउथ पोल में लैंड कराना चाहते हैं और वेरिफिकेशन करना चाहते हैं। और ये स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई सारे स्पेस एजेंसी जैसे Russia, Japan, China, Europe, USA countries के स्पेस एजेंसीज इस मून के साउथ पोल में जाने की प्लानिंग में है। अगर Chandrayaan-3 सक्सेसफुल हो जाता है ना, तो हमारा इंडिया, हमारा देश, हमारा ISRO पहला कंट्री होगा जो चांद के साउथ पर जाकर रिसर्च कर कर डिटेल्स को धरती पर भेजेगा और इसे इंडिया की ग्लोबल पावर बहुत बढ़ेगी। हमारा देश स्पेस के सेक्टर में बहुत ही तरक्की कर रहा होगा। बतलाया जा रहा है compare to other space agencies हमारा जो बजट है ना बहुत ही कम है। ISRO के, ISRO की एक खासियत क्या है मालूम दोस्तों? ISRO बड़े स्पेस मिशंस को जो है कम्प्लीटली सक्सेस बनाता है, वो भी सस्ते दामों पर। यही तो खास बात है हमारे ISRO की, जो ISRO को सबसे अलग बनाता है। दूसरी तरफ Chandrayaan-2 को कम्प्लीटली फेल मिशन नहीं कह सकते आप लोग, क्योंकि Chandrayaan-2 मिशन में लैंडर, रोवर, orbiter ये तीनों साथ गए थे, लेकिन, लेकिन lander rover landing में क्रैश हो गया, लेकिन orbiter तो आज भी ठीक ठाक चल रहा है चांद के ऑर्बिट में, तो इसलिए Chandrayaan-2 कंप्लीटली फेल मिशन नहीं हो सकता। Chandrayaan-3 की बात करें तो इसमें सिर्फ रोवर और लैंडर ये दोनों ही जा रहे हैं और दोनों को ही चांद पर भेजा जा रहा है। और इस और इस पर सोर्सेस से पता चला है कि गारंटी के साथ ISRO Chandrayaan-3 को सक्सेसफुली चांद पर लैंड करा देगा, क्योंकि कुछ सालों में ISRO ने बहुत ही मेहनत की है, एक्सपेरिमेंट्स किया है। बोला जा रहा है कि इस बार लैंडिंग में कोई गड़बड़ नहीं होगी, तो फ्यूचर में देखना होगा कि ये कितना सक्सेस बनता है। वेल, क्योंकि स्पेस मिशंस को एक्सपेरिमेंट ही कहा जा सकता है, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम किया जाता है या सेकेंड टाइम किया जाता है, हमें कुछ भी गारंटी के साथ मालूम नहीं होता कि क्या होगा फ्यूचर में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी दिखी ना तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि बहुत ही मेहनत लगती है, रिसर्च लगता है यार मेरा, तो कर देना, इतना तो कर सकते हो ना आप लोग। Thank you so much.